आज के video में हम डिस्कस करेंगे commutative law of multiplication of matrices. Let us consider any two matrices A and B. I consider any two matrices A matrix and B matrix. हमें क्या प्रूव करवाना है, हमें बल्कि देखना है कि commutative property जो है multiplication की होल्ड करती है या नहीं करती। Means if either A B is equals to B A और नॉट. ठीक है, हाँ जी, ऑर्डर क्या है ए का, पहले तो हम देखेंगे कि क्या ये multiplication के लिए पॉसिबल है इनकी multiplication या नहीं। Order of A is two by two and the order of B is two by two, so they are comfortable for multiplication. ठीक है, multiplication के लिए दोनों matrices कंफर्टेबल हैं। ठीक है, अब पहले तो हम ए बी फाइंड करेंगे। ठीक है,
हाँ जी, हमें ए बी चाहिए पहले तो। अब ए क्या है हमारे पास, ये मैट्रिक्स है, वैल्यूज रखते हैं one zero two two. B matrix है हमारे पास ज़ीरो माइनस वन टू थ्री। ठीक है भाई, अब इनको करवाना है मल्टीप्लाई। अब आप मुझे बताएंगे कि मल्टीप्लाई कैसे करवाना है। ठीक है, पहली रो फिर पहला कॉलम। ठीक है, इसकी रो और इसका पहला कॉलम। फर्स्ट एलिमेंट वन को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करवाएंगे, वन इंटू ज़ीरो, फिर कौन सा साइन यूज़ करना है यहाँ पे, प्लस का साइन लाजमी, ब्रैकेट यूज़ कर लें अच्छी बात है। उसके बाद फिर ज़ीरो को टू से, सेकंड एलिमेंट को सेकंड से, ये पहली रो को पहले कॉलम से हमने मल्टीप्लाई करवा लिया। ठीक है, हाँ जी भाई, अब इसका सेकंड मैट्रिक्स भी है, तो अब इसी रो को इस वाले सेकंड, इसका सेकंड कॉलम भी है, तो अब इसी रो को सेकंड कॉलम से भी मल्टीप्लाई करवा देंगे। ठीक है, इससे तो भाई वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करवाएंगे, स्पेस, ठीक है, वन को माइनस वन से, इस तरह लिख लें बेशक दूसरी तरह। फिर क्या साइन यूज़ करेंगे, प्लस का साइन, फिर ज़ीरो को थ्री से मल्टीप्लाई करवाएंगे, अगेन यूज़ ब्रैकेट, ज़ीरो को थ्री से मल्टीप्लाई कराएंगे। हाँ जी, आगे कोई नेक्स्ट कोई कॉलम बचा है, नहीं बचा, इसका मतलब है कि हाँ जी हमने इस रो को जितने, अ, कॉलम्स थे उनके साथ सबके साथ मल्टीप्लाई करवा लिया है। अब बारी आती है इस दूसरी रो की। अब जिस तरह से आपने पहली रो को बारी बारी कॉलम्स के साथ मल्टीप्लाई करवाया है, उसी तरह से आपने इस सेकंड रो को भी बारी बारी हर कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करवाना है। ठीक है, हाँ जी, अब हमने इस सेकंड कॉलम को लिया, सेकंड रो को लिया, सेकंड रो को हमने फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करवाया, टू को ज़ीरो से करवाएंगे पहले तो मल्टीप्लाई, टू इंटू ज़ीरो, फिर प्लस, फिर two into two, two into two. हाँ जी भाई, अब हमने दूसरी रो को पहले कॉलम से तो मल्टीप्लाई करवा लिया, अब बचता है दूसरा कॉलम, तो अब इस वाली को दूसरे से भी मल्टीप्लाई करवाएंगे, फिर टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करवाया हमने, टू इंटू माइनस वन, फिर क्या साइन यूज़ करना है, प्लस का, तो आगे ब्रैकेट यूज़ कर लें, उसके बाद फिर ये सेकंड एलिमेंट को इससे टू को थ्री से मल्टीप्लाई करवाएंगे, तो ये आ जाएगा टू इंटू थ्री और यहाँ हमारी ब्रैकेट हो जाएगी क्लोज। अब इसको कर लेते हैं सिंप्लीफाई।
One into zero zero plus two into zero zero, फिर one into minus one minus one plus three into zero zero, two into zero zero plus two two ज़ार four, two into minus one minus two plus three two ज़ार सिक्स, ठीक है। अब इसको कर लेते हैं हम ऐड, दोनों जो एलिमेंट्स बचते हैं, zero plus zero zero, minus one plus zero minus one, zero plus four four, minus two plus six four. ये हमारे पास आ गया है प्रोडक्ट ऑफ ए बी, ठीक है। यानी कि हमें हमारे पास ए बी आ गया है। अब हमने फाइंड करना है बी ए और चेक करना है कि क्या हमारे पास जो रिजल्ट ए बी का निकला है वही बी ए का आता है। इसका जो ए बी रिजल्ट आया मैंने इसे क्वेश्चन वन बोल दिया है और अब मुझे फाइंड करना है बी ए। तो पहले तो फर्स्ट प्लेस पे रखेंगे B matrix which is zero minus one two three and the second matrix will be A which is one zero two two, one zero two two. अब इनको मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, ठीक है। बिल्कुल वही तरीका है, कैसे मल्टीप्लाई करवाना है। फर्स्ट इसका, इसकी रो लेनी है पहली, फिर इसको इसके पहले कॉलम से मल्टीप्लाई करवाना है, पहले ज़ीरो इंटू वन, फिर प्लस, फिर second element minus one into two, bracket लाजमी यूज़ करें, माइनस वन इंटू टू। ये फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करवा लिया, ठीक है। अब क्या करना है, इसी को सेकंड से ज़ीरो इंटू ज़ीरो ज़ीरो, फिर माइनस वन को टू से करवाने से पहले यहाँ पॉजिटिव साइन लाजमी यूज़ करें ब्रैकेट के साथ, फिर minus one into two, minus one into two, इस तरह से। हाँ जी, आगे का कॉलम नहीं बचता तो इसका मतलब है फर्स्ट रो का सब हमने कॉलम से मल्टीप्लाई करवा लिया। अब बारी आती है इस दूसरी रो की, इसको उठाना है बारी बारी सारे कॉलम से मल्टीप्लाई करवाएंगे। पहले तो इसको पहले, पहले कॉलम से करवाएंगे, तो दो को एक से करवाया तो आ जाएगा टू इंटू वन, फिर प्लस फिर थ्री इंटू टू, तो ये आ जाएगा थ्री इंटू टू, ठीक है। इसी तरह फिर अब इसको सेकंड वाले कॉलम से करवा लेंगे, तो ये आ जाएगा टू इंटू ज़ीरो, फिर प्लस थ्री इंटू टू, तो ये आ गया थ्री इंटू टू। और यहाँ हमारे पास आगे मज़ीद कोई कॉलम नहीं तो ब्रैकेट जो है वो क्लोज। अब इसको कर लेते हैं सिंप्लीफाई, ज़ीरो इंटू वन ज़ीरो, ठीक है, plus minus one into two minus two, फिर ज़ीरो ज़ीरो ही है, और फिर माइनस वन को टू से मल्टीप्लाई करवाया तो minus two minus zero plus इधर बच गया माइनस टू, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या है, two into two plus three two ज़ार सिक्स, यहाँ क्या है two into zero zero plus three two ज़ार सिक्स। अब इसको मज़ीद सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा माइनस टू किसी ज़ीरो की तो कोई वैल्यू नहीं है ना, ज़ीरो किसी भी चीज़ में ऐड हो रहा है या सब्ट्रैक्ट हो रहा है उसकी उसको चेंज नहीं करेगा, तो ये माइनस टू हमारे पास एज इट इज़ आ जाएगा। इसी तरह से ये वाला माइनस टू भी एज इट इज़ आ जाएगा। यहाँ से क्या आ जाएगा सिक्स प्लस टू एट हमारे पास आ जाएगा, और यहाँ से क्या आ जाएगा सिक्स। ये हमें जो मैट्रिक्स मिला है this is the product of B A, ठीक है, B A, and I will name it equation two. अब अगर देखा जाए तो क्या मेरे पास जो ए बी का रिजल्ट आया था क्या वही बी ए का रिजल्ट आया है?
बिल्कुल चेंज है, ठीक है। इसका मतलब है कि ये प्रूव हो गया कि वाकई ही commutative law of multiplication of matrices generally hold नहीं करता, ठीक है ना। So I can write it like, like this. इस तरह से मैं इसको लिख सकती हूँ कि इक्वेशन 1 और 2 से हमें ये पता चलता है कि ए बी बराबर नहीं है बी ए के, means commutative law of multiplication of matrices does not hold.